ये कहानी बिलासपुर गाओं की है जहां तीन भाई रहते थे माता पिता के मरने के बाद तीनों की इस्थिती काफी खराब हो गई लेकिन तीनों ने मुसीवत का बड़े धहरे से सामना किया तीनों भाई बहनत करते और खुशी से एक साथ रहते तीनों भाईयों का सभाव बहुत अच्छा था और महनती होने के कारण उन्हें सफलता जल्द ही मिल जाती है एक दिन तीनों भाईयों ने आपस में फैसला किया अब जब वो सफल हो चुके हैं तो उन्हें शादी कर लेनी चाहिए इससे उन्हें थोड़ा अराम मिल जाएगा तीनों ने सहमती से नजदीक के गाउं में जाकर शादी कर ली तीनों अपनी पत्नियों के साथ खुश रहने लगे लेकिन आज का समाज ऐसा है कि किसी को खुश नहीं देखना चाहता आस पडोस के लोग ये सब देखकर चलने लगे कि आखिर ये तीनों भाई आपस में इतना खुश कैसे रहते हैं पडोसी अक्सर तीनों भाईयों के घर पहुच जाते हैं और बढ़काने की कोशिश करते हैं लेकिन तीनों भाईयों को इससे कोई फरक नहीं पड़ता एक कान से सुनते और दूसरे कान से निकाल देते ये सब देख पडोसी को और जाता जलन होने लगे सोचने लगे इतनी मेहनत करने के बावजुद इन भाईयों को अलग नहीं कर पाए पडोसीयों ने सोचा कि तीनों को एक साथ बेवकूफ नहीं बना सकते इसलिए उन्होंने पूरे गाउं में एक अफवा फैला दी कि तीनों भाईयों में से एक धोके बाज है साफधान हो जाओ एक भाई धोका देकर सब धन दौलत लेकर फरार हो जाएगा अब तीनों भाईयों को एक दूसरे के उपर शक होने लगा धीरे धीरे तीनों भाईयों ने शक के कारण आपस में दूरियां बना ली दूरियां इतनी बढ़ गई कि तीनों एक दूसरे के खूल के प्यासे हो गए पडोसी जो चाहते थे वो हो गया और उन्हें ये सब देखके मज़ा आने लगाता दोस्तों हमें हमेशा अपने दिमाग से काम लेना चाहिए सुनी सुनाई बातों में आकर अपने रिष्टे और अपनी दोस्ती खराब नहीं करने चाहिए सहानी है पूरन पुर नाम के गाउं में रहने वाले दो भाईयों की पूरवजो का मकान होने के बावजूद दोनों भाई अलग अलग रहते थे उनके पिता ने खेत का आधा आधा हिस्सा दोनों भाईयों के नाम कर दिया था बड़ा भाई चालाक और अमीर था और मजे से जी रहा था लेकिन छोटा भाई गरीब और सीधा था जिस कारण उसे बहुत परिशानियों का सामना करना पड़ता था एक ताइम का खाना भी मुश्किल से नसीब होता था ये सब देखकर छोटा भाई बहुत दुखी रहता चाहा कर भी कुछ नहीं कर सकता था एक दिन की बात है बड़ा भाई अपनी पत्नी से बोलता है अरे सुनती हो मैं कल शहर जाऊंगा बीज खरीदने और अपने छोटे भाई के लिए भी बीज लेता हूंगा तुम्हें कुछ मंगवाना तो नहीं है शहर से अजी इतनी महरबानी क्यों अपने उस बिखारी भाई पे अरे तुम ना बड़ी सीधी हो मैं अपने लिए अच्छे बीज लाऊंगा और उसके लिए खराब हमारी फसल अच्छे हो जाएगी और उसकी बिलकुल खराब हम और अमीर हो जाएंगे और उसका खेत भी हडब लेंगे बड़ा भाई शहर से अच्छे और खराब बीज ले आया और उसने अपने नौकर को अच्छी तरह से समझाया कि कौन सी गटरी छोटे भाई को देनी है और कौन से बीज अपने खेत में बोने है नौकर रास्ते भर यही सोचता रहा कि मालिक को ये क्या हो गया कैसे हुआ सोचता हुआ वो खेत पे छोटे भाई के पास मोचा और उसने गलती से अपने सेट के अच्छे बीज छोटे भाई को दे दिये और खराब बीज अपने सेट के खेत में बोने लग गया कुछ महीनों के बाद छोटे भाई के खेत में फसल लहला हाने लगी और बड़े भाई के खेत की फसल की शुरुआत ही नहीं हुए के उसके पास कोई दूसरा रास्ता ना था और उससे अपने पिताजी की कहवत याद आ गए बज्जो एक बात हमेशा याद रखना जो दूसरों के लिए गटा कोजते हैं वो उसी में गिलते हैं इसका मतलब कभी किसी का मुराबर करना था तीना नात बहुत समय से बिमार थे और अब तो उनकी तवियत पहले से भी ज़्यादा खराब रहने लगी थी दीना नात को अब लगा कि उनका अंतिम समय पास में है इसलिए उन्होंने अपने तीनों बेटों और बहुओं को अपने पास बुलवाया जिस दिन सब इखटा हुए उस दिन दीना नात की तवियत और ज़्यादा बिगड़ भी वो कुछ कहना चाहा रहे थे लेकिन बोल नहीं पा रहे थे दीना नात ने इशारे से कलम और कागज माना और कापते हातों के साथ कुछ लिखने लगे उन्होंने जैसे ही एक शब्द लिखा उनकी मौत हो गए जब बेटों ने कागज उठाया और देखा तो उस पर लिखा था आम तीनों बेटे सोचने लगे कि शायद पिताजी की अंतिम इच्छा उनका पसंदीदा फल आम खाने की थी इसलिए उन्होंने आम लिखा है अपने पिताजी की आखरी इच्छा आम जानकर बहू और बेटों ने उनके मरने के बाद गरीबों में कई कुंदल आम बाटे कुछ समय बाद तीनों भाईयों ने कुछ टैनी प्रॉपर्टी बेचने का फैसला किया और उन्होंने इसके लिए एक अच्छे बिल्डर को अच्छे दाम में सब कुछ बेच दिया बिल्डर कुछ दिनों बाद वहां गया और उसमें पुरानी बिल्डिंग तोड डाली साथ ही वहां के पेड़ कौदों को भी उखाडने लगा जब मजदूरों ने आम का पेड़ उखाड़ा तब आम के पेड़ के नीचे एक पुराना संदूक मिला बिल्डर तुरंत मजदूरों को बोलता है ये संदूक जल्दी से मेरे पास लेके आओ जैसे ही संदूक खोल कर देखता है संदूक देखकर सभी की आँखे पटी की पटी रह जाती हैं क्योंकि उस संदूक में करोडों के हीरे जवाहरात थे बिल्डर तो खुशी के मारे पागल हो जाता है नाचने लगता है क्योंकि जितने की प्रॉपर्टी नहीं थी उससे जादा कीमत वाले खजाने पर अब उसका हक था जब उन तीनों भाईयों को इसके बारे में पता चला तब उन्हें बहुत पच्चतावा होता है उन तीनों भाईयों ने ओट कचैरी के चक्कर भी लगाए लेकिन फैसला बिल्डर के हक में गया तीनों भाई अपना सा मूँ लेकर वापिस लोट गए और अपने आपको पोसने लगे के हम अपने पिताजी की बातों को समझ ही नहीं पाए उनके साथ समय वैतीत करते तो शायद उनकी बातों को समझ पाते हैं रामपुर नाम का एक गाउं था वहां हर साल बहुत बड़ा मेला लगता था मेले का नाम सुनते ही बच्चे खुशी से जूह मुटते क्योंकि मेले में तरह तरह के खिलोने रंग बिरंगी गाड़ियां और खाने पीने की चीजें मिलती थी मेले में जोकर भी था जो तरह तरह के करतब करके बच्चों को खूब हसाता मेले में काफी भीड होती जहां माता पिता को अपने बच्चों को समाल के रखना पड़ता कहीं बच्चे भीड में गुमना हो जाए मेले में मनुरण्यन के सारे साधन मौजूद थे जैसे जूला, मौत का कुऊँआ, आधी-आधी लोग अपने व्यस्त जीवन से समय निकाल कर अपने दोस्त और परिवार के साथ मेला देखने आते थे मेले में सारी मौज मस्ती करने के बाद एक परिवार जूले के पास पहुँचा, जो बहुत बड़ा था उस परिवार के दोनों बच्चों ने जिद पकड़ ली कि उन्हें जूला जूलना है ये देखकर पिताजी ने बच्चों को बहुत समझाया कि बेटा ये बहुत बड़ा है, मुझे गवराथ हो रही है, मत जाओ लेकिन बच्चे कहां मानने वाले, वो जट से जूले पे चड़ गए जूला चालू हुआ, लेकिन थोड़ी देर में जैसे ही जूले वाले ने इसे रोकना चाहा तो वो रुका नहीं, उसमें बैठे जितने भी लोग थे सारे घबरा और डर गए कि अब क्या होगा जिनके बच्चे बैठे थे, वो माता पिता तो रोने लगे और जोर जोर से चिलाने लगे पूरे मेले में अफरा तफरी मच गई, जूले वाले के भी समझ में कुछ नहीं आ रहा था तभी एक व्यक्ति आया, जो देखने में निडर सा लग रहा था उसने इधर उधर देखा और तुरंत ही, बिजली के खंबे से तार जो जूले की तरफ आ रही थी वो काट दी और सब को सही सलामत एक एक करके उतारा गया सब ने मिलकर उस व्यक्ति को धन्यवाद दिया और सब अपने अपने घर की और चल दिये